तो हेलो दोस्तों स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में और आज हम आपको दिखाने वाले हैं Gunmetal Gray का एक Virtual Look जो की काफी जादा अच्छा है तो सबसे पहले हम Virtual Look की बात करेंगे और इसके Front की बात करेंगे Starting हम इसकी सुरुआत करेंगे सबसे आगे से तो सबसे पहले तो हमें इसके Alloy Wheels जो की टायर काफी अच्छे दिये हुए हैं और यह आप देख पा रहे हैं इसमें लगी हुई है Double A.V.S डिस ब्रेक और C8 के टायर दिये गए हैं और इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है Zoom Plus तो I think काफी ज़्यादा अच्छा आप I think इसका Close View देख पा रहे होंगे और इसके बाद जब हम इसके Right Side में आ रहे हैं तो देख पाएंगे हम इसका Engine का View जो की काफी अच्छा हमें दिख रहा है इसका यह Chain Cover और यह Chain Stand, Gearbox और इसकी Seats, Fuel Tank और यह हमें Royal Infield की Badging जो की 3D है यह Leg Guard यह सारी चीज़ों के बारे में हम डिसकस करेंगे तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं एक एक चीज़ों के बारे में अच्छे से Explain करके तो सबसे पहले हमें जो C8 के Tires दिये गए हैं और उसके बाद उस पर जो Rim दिया गया है वो काफी ज़ादा एक अच्छी Steel का इसमें यूज़ किया गया है देन उसके बाद यह आगे की Headlight है हमारी मैं इसको जला करके भी आपको Show कर देता हूँ तो आप देख पा रहे होंगे इसकी Light यह Turn On होई यह Turn Off हो गई and then यह इसके Side Mirror यह आगे की Disp Breaks और इसका यह कुछ ऐसा है यह उपर से View यह इसका कुछ उपर का View और देन उसके बाद यह इसके Backside का View जिसमें आपको Tail Lamp एक्जास्ट जो की सारी चीजे इस टॉक है यह पूरी गाड़ी आपको पूरी तरीके से Stock है इसमें कोई भी अभी External Accessories का Use नहीं किया गया है इस वज़े से यह पूरी तरीके से Stock है और यह Tail Lamp हो गई हमारी यहां पर आगे आपको दिख रहे है दिया गया है instrumental cluster हमें काफी अच्छा दिया गया है और इस बार इसमें काफी ज़्यादे अपडेट्स दिये गया है और इसको मैंने एक physical वीडियो में भी बनाया है वो physical वीडियो आपको हमारे YouTube चैनल पे मिल जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं यह उपर से view दिया गया है जो कि काफी ज़्यादा अच्छा लग रहा है और यह था सिर्फ हमारा एक gunmetal gray का वीडियो इसके बाद हम और भी बहुत सारे वीडियो अब लाने वाले हैं आपके लिए तो बस इसके लिए करना आपको जाई है कि चैनल को subscribe कर लीजे और वीडियो को like कर दीजे and further videos के लिए ready रही है so thank you so much have a great day